है गाईज आप सभी का स्वागत है मैं चैनल पर मैं हूँ शुर्म सुदामा आज मैं आपके स्वीडियों बताने वाला हूँ कि आप अपने इमेल का पासवर्ड अगर भूल गए हैं तो उसे पता कैसे करेंगे या रिकवर कैसे करेंगे ठीक है तो क्या होता है कई बार आप ई-मेल आइडी बनाते हैं और उसमें पासवर्ड अप अपने ऐप में लॉगईन करके छोड़ देते हैं और उसके लिए आप अपना पासवर्ड भूल जाते हैं क्योंकि इतने सारे आज सकल पासवर्ड होने लगे हैं कि एक-गो भूली जाता है ठीक है तो जो आप दूसर कि उस पर OTP जाएगा जिससे आप अपना पास्वर्ट पता कर पाएंगे तो चली वीडियो को सुरू करते हैं वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं चाहूँगा कि अगर आपका मारे वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो लाइक करिए चैनल पर नहीं है तो चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और सब्सक्राइब करने के बाद यह बेल आइकन जो दिख रहे आप इसे जरूर प्रेस करिए जिसे कि आने वाला हर एक नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और आपको हमारा वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बत होता है by default तो आपको इसे open कर लेना है simply इसे open करने के बाद आपको यहां पर आपका जो प्रोफाइल फोटो होता है वो दिखता है आपको simply क्लिक करना है और इसमें आपके एक अगर email होगा तो एक दिखेगा मेरे में बहुत सारे है तो बहुत सारे दिख रहे है थोड़ा न है तो कर देते गूगल और मेरा पासवर्ड मांगेगा अभी तो हमने यहां पर पासवर्ड लगा दिया है और लगाने के बाद हमारा फिंगर्प्रिंट था और नेक्स पर आएगा चेकिंग इंफार्मेशन लिख रहा है तो जैसे आपने गूगल सेलेक्ट किया तो यहां पर आपको वह वाले इमेल डालना है जिसका आपको पासवर्ड पता करना है ठीक है तो वह इमेल डाल देते हैं इमेल डालने के बाद आपको simply करना है next अब इसके बाद आपको कह रहा है इंट्रोर ये password आपको password पता नहीं है इसलिए हम recover करने आए पता करने है password तो simply आपको ये forgot password का option दिखाई दे रहा है इस फे click करना है तो जैसे हमने किया तो यहां पर कह रहा है an email with verification code we just sent to this email ठीक है email ठीक है यानि कि आपका जो recovery email होगा उस पर आपको एक code भीजा गया है वो आपको यह डालना है आपको email नहीं पता है तो आपको यहां पर करना है try another way ठीक है जैसे हमने try another way किया तो यहां पर कह रहा है get a verification code आपने एक recovery जो number डाला होगा वो यह है और last digit दो दिखा रहा है तो उस पर आपको cry करना है text message भीजना है या call करना है तो आपके पास यह दो option है वरना लिख सकते है I don't have phone तो हमारे पास phone है और email भी था तो मैंने आपको समझाने के लिखिया तो हम अपने phone पे एक OTP मंगाएंगे अगर हमने recovery पे मंगाया होता recovery mail पे तो OTP वहीं जाता जैसे कि मैंने आपको बताया था प्रोटेक्स पर क्लिक करते हैं तो यह जो number होगा उस पर एक OTP जाएगा और उस OTP को आपको यहाँ एंटर करना है ठीक है और मेरा OTP खुछ से एंटर होगी खुछ से हमारा OTP चला गया है ठीक है और इसके बाद हमें कह रहा है हमें new password प्रेट करने के लिए आपको एक नया password करना होगा फिर कंफर्म डालके से पासवर्ट करना होगा तो आपका जो पासवर्ट होगा आपको पता चल जाएगा तो इस तरीके से आप अपना पासवर्ट पता कर सकते हैं अपने जीमेल वाले आप में आगे हैं लास्ट वाल आगर आप इमेल दिखेंगे तो हमने जो इमेल का पासवर्ट पता किया थो इमेल हमारे हाँ पर हो गया है तो इस तरीके से आप अपना पासवर्ट पता कर सकते हैं रिकवर कर सकते हैं तो आ कानल पर नहीं तो चानल सब्सक्राइब कर दिजिए कोई भी दिख्रता तो कमेंट करके फूशे वीडियो कैसा लगा वो भी कमेंट करें जोर बताइए थैंकियो फॉर वाचिंग दिस वीडियो